और अभिनंदन। कैसे हैं आप सब? कई लोग कहते हैं कि जो तूफानी तेल है गुरुदेव, वो उसकी जड़ी बूटियाँ जल्दी मिलती नहीं है। आज मैं इस वीडियो में आपको एक लघु तूफानी तेल बता रहा हूँ जो आपको 100% गारंटी से मिल जाएगा, आपके शहर में मिल जाएगा, आपके घर पे मिल जाएगा। पूछो क्या? 100 ग्राम सरसों का तेल, ठीक है, ओके, और 50 ग्राम लहसुन की कली की चटनी बना लो और उसमें 5 ग्राम लौंग डाल लीजिए तोड़ करके, और उसमें 2 लौंग की शीशी आपको बैद्यनाथ या डाबर कंपनी के मिलेंगे, 10-10 एम एल की, 10-10 एम एल की, वो ला के रख लो। अब आपको इसको करना क्या है, सरसों के तेल में लहसुन की कली जो बताया और इसमें 10 ग्राम अजवाइन बताया, 10 ग्राम और 50 ग्राम लहसुन की कली है इसमें। इन सब चीज़ों को जो सामग्री बताई है इसको जला लीजिए और 10 ग्राम सौंठ का पाउडर भी डाल दीजिए। सब पाउडर जैसा करके पेस्ट बना के इसमें डालना है 100 ग्राम सरसों के तेल में, और इसको हल्की आग पर उबालना है, उबालना है, और ये इतना उबालना है कि जल जाए, बिल्कुल जल जाए, काला हो जाए कोयले की तरह। फिर कपड़े से छान के रख लो और जो लौंग के तेल की शीशियाँ हैं उनको बाद में इसमें मिला दो। छानने के बाद इसको रख लीजिए। पता है, अगर हो सके तो इसमें 5 ग्राम भीमसेनी कपूर का पाउडर भी मिला के डाल दो। और इस तेल को आप सुबह नहाने के बाद 1 घंटे बाद आप अपने अंग पर मालिश करें, अपने लिंग पे मालिश करें। 1 मिनट से ज़्यादा मत करना, जड़ में करना, और जड़ में मालिश करें, आगे के हिस्से को छोड़ दीजिएगा। तो उस तेल की एक से एक मिनट मालिश करें, लिंग के चारों ओर जड़ में करो, इस तरह से लिंग की जड़ में मालिश करिए, आगे तक करो, लेकिन आगे कैप पे मत करना, नहीं तो जलन होगी, फिर रात भर चीखोगे, चिल्लाओगे, छाला पड़ जाएगा, फिर गुरुजी को गालियाँ देने का मन करेगा, हो सकता है बकने भी लगो। तो कैप पे नहीं लगाना है, पीछे लगाइए। जिन लोगों ने हस्त मैथुन किया है और जिनकी नसें बहुत ढीली हो गई हैं और तनाव नहीं आता है, इस तेल को और रात में सोने से 1 घंटे पहले आप मालिश कर लीजिए, फिर देखिए चमत्कार। एक फ़ायदा यह है बढ़िया करके, जिन लोगों का जो माताएं बहनें जिनके स्तन छाती ढीली हो जाती हैं, वो लोग भी अपने पतियों से इस तेल की मालिश करा सकती हैं। जिनकी कमर में दर्द होता है, आदमी हो या औरत, तो इससे मालिश कर सकते हैं। और इस तेल को अगर आप 4 बूंद जाड़े में, या जो ठंडे प्रांत के लोग हैं, 2 से 5 बूंद तेल जो रोज़ाना सुबह के लिए और रात में दूध के साथ आप पीते हैं, मीठे दूध के साथ में, उनको जल्दी लकवा की शिकायत नहीं होगी, हाथों में जो कंपन का काम होता है वो नहीं होगा, और जिनके श्वास फूलती है वो नहीं होगा, उनके लिए दिक्कत।
माने जो लंग्स इन्फेक्शन होता है, सर्दी जुकाम बुखार होता है, जिन बच्चों को निमोनिया की शिकायत होती है, ऐसे बच्चों को ज़रूर ये तूफा लघु तूफानी तेल पिलाएं डाल करके और ख़ुद भी पियो, देखो तुम्हारे शुक्राणु कितने बढ़ जाते हैं। समझ रहे हैं ना? बहुत ज़्यादा। जिन औरतों को सेक्स की इच्छा नहीं होती, पुरुषों के अंदर सेक्सुअल एपिटाइट खत्म हो रही है, ऐसे लोग इस तेल को डाल करके दूध में पिएं सुबह और शाम रात में, और इस तेल की मालिश करिए, फिर देखिए दिमाग भी तेज हो जाएगा, सुस्त जो सुस्त रहते हैं, थकान आ जाता है, सब कुछ एकदम फिट हो जाएगा। और इस तेल की मालिश आप कर सकते हैं अपने शरीर पे भी, ऐसा नहीं केवल ये सेक्सुअल के लिए ही है, मालिश कर सकते हैं। तो जो स्किन प्रॉब्लम है, जो इन्फेक्शन है, खुजली है, इन सब चीज़ों में भी ये लाभ करेगा। अगर इस तेल की मालिश करके बाहर जाएंगे तो कोरोना का वायरस तुम्हारे ऊपर चिपक नहीं सकता है, अटैक नहीं कर सकता है। ओम शांति ओम क्रांति। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। एक काम करना, तेल की मालिश ज़्यादा देर मत करना, नहीं तो सेक्स करने की इच्छा होने लगेगी। दूसरी बात, नहीं तो हस्त मैथुन करके आउट कर दोगे। हस्त मैथुन बहुत बड़ा पाप है ये शरीर के साथ। हस्त मैथुन ऊर्जा की असामयिक हत्या है, तो हत्या मत करो। अगर हस्त मैथुन करोगे तो बर्बाद हो जाएगी तुम्हारी औरत, तुम्हारे चूतड़ों पर लतियाएगी तुमको, और तुम्हारे तुम किसी लायक नहीं रहोगे। कितने भी करोड़पति सही, हथियार से बेकार हुए नहीं, तुम कुत्ते से भी ज़्यादा तुम्हारी कीमत घट जाएगी। कुत्ते की कीमत तब भी होती है, एकदम तुम बेकार हो जाओगे। ओम शांति ओम क्रांति।